नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam GK पर। आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं 30 MCQ questions और ये current affairs के क्वेश्चंस हैं जो कि हर एग्जाम में इंपॉर्टेंटली पूछे जाएंगे। तो पूरा वीडियो देखिए क्योंकि हम आपके लिए सिलेक्टेड 30 प्रश्न लेकर आए हैं और ये एक तारीख से लेकर आज तक की डेट के पूरे current affairs का मिक्स वीडियो है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 1 आपसे पूछा गया है, शहरी क्षेत्र के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में आयुष सेवाएं देने वाले देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा Madhya Pradesh, option number B. Madhya Pradesh शहरी क्षेत्र के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में आयुष सेवा देने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, 45वें फिडे शतरंज ओलंपियाड के पहले दिन भारत ने ओपन वर्ग में किस देश को हराया है? तो फिडे शतरंज ओलंपियाड में भारत ने पहले दिन जो कि ओपन वर्ग में मोरक्को को हराया है। ऑप्शन नंबर मोरक्को प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण और किस IIT संस्थान के बीच हेल्थ केयर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के उपयोग के लिए समझौता हुआ है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण और IIT Kanpur के बीच में जो है यह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के उपयोग को लेकर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कहां सेमिकॉन इंडिया 2024 का उद्घाटन करेंगे? तो प्रधानमंत्री मोदी जी सेमिकॉन इंडिया 2024 का उद्घाटन ग्रेटर नोएडा में करेंगे। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 63वें सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट में जूनियर बॉयज कप का खिताब किस स्कूल ने जीता है? तो जूनियर बॉयज कप का खिताब जो है TG English school ने जीता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 45वां फिडे शतरंज ओलंपियाड कहां पर शुरू हुआ? तो 45वां फिडे शतरंज ओलंपियाड जो है यह बुडापेस्ट में शुरू हुआ है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। नागरिक उड्डयन मंत्रालय का दूसरा एशिया प्रशांत मंत्री स्तरीय सम्मेलन कहां शुरू हुआ? तो नागरिक उड्डयन मंत्रालय का दूसरा एशिया प्रशांत मंत्री स्तरीय सम्मेलन जो है नई दिल्ली में शुरू हुआ। Option number A right answer हो जाएगा। टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड और किस विदेशी कंपनी के बीच में एयर लिफ्टर प्रोजेक्ट को लेकर महत्वपूर्ण समझौता हुआ है? तो एयर लिफ्टर प्रोजेक्ट को लेकर महत्वपूर्ण समझौता टाटा एडवांस कंपनी और लॉकहीड मार्टिन के बीच में हुआ है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने वैधानिक और नियामकीय अनुपालन में कुछ खामियों के लिए किस बैंक पर 2.91 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो ये जुर्माना एक्सिस बैंक के ऊपर लगा है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा का 79वां सत्र कहां पर शुरू हुआ है? तो संयुक्त राष्ट्र महासभा का 79वां सत्र जो है यह न्यूयॉर्क में शुरू हुआ है। ऑप्शन नंबर न्यूयॉर्क प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पूर्ण सदस्य देश कौन बना है? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पूर्ण सदस्य देश बना है नेपाल। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, नेपाल पूर्ण सदस्य देश बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध मीडिया सम्मेलन 11 सितंबर को कहां पर आयोजित किया जाएगा? तो दूसरा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध मीडिया सम्मेलन 11 सितंबर को जो है यह दिल्ली में आयोजित होगा। ऑप्शन नंबर दिल्ली प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 11 सितंबर को सेमिकॉन इंडिया 2024 सम्मेलन का उद्घाटन कहां पर करेंगे? तो सेमिकॉन इंडिया सम्मेलन 2024 का उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी जो है यह ग्रेटर नोएडा में करेंगे। ऑप्शन नंबर ग्रेटर नोएडा प्रश्न का सही उत्तर है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग के अध्यक्ष का कार्यभार किसने संभाला है? तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र मतलब एनसीआर में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग के अध्यक्ष का कार्यभार जो है राजेश वर्मा ने संभाला है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा किस शहर को प्रतिष्ठित स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 का खिताब दिया जाएगा? तो केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा सूरत को यह पुरस्कार मिलेगा, जहां पर स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 का इसने पुरस्कार जीता है। पेरिस पैरालंपिक 2024 में भारतीय दल में कुल कितने पदक जीते हैं? तो पेरिस पैरालंपिक 2024 में भारतीय दल ने कुल 29 पदक जीते हैं। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अमेरिकी ओपन टेनिस में किसने अपना दूसरा ग्रैंड स्लैम खिताब जीता है? तो अमेरिकी ओपन टेनिस में अपना दूसरा ग्रैंड स्लैम खिताब जो है जैनिक निसर ने जीता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम मैगजीन ने किसे प्रौद्योगिकी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में सबसे अधिक महत्वपूर्ण लोगों की सूची में शामिल किया है? तो टाइम मैगजीन ने प्रौद्योगिकी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण लोगों की सूची में अश्विनी वैष्णव जी को शामिल किया है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय 9 और 10 सितंबर 2024 को कहां राष्ट्रीय समीक्षा सम्मेलन जिसका नाम है चिंतन शिविर का आयोजन कर रहा है? तो यह चिंतन शिविर जो है यह आयोजित कौन कर रहा है? ऑप्शन नंबर सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, राइट आंसर है। क्वेश्चन एक बार निकाल लेते हैं। हाँ जी, चिंतन शिविर कहाँ पर आयोजित हो रहा है? वित्त सचिव, ये अलग क्वेश्चन है, ये भी अलग क्वेश्चन है। हाँ, चिंतन शिविर, ये चिंतन शिविर जो है यह ऑप्शन नंबर राइट आंसर है आगरा में। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। मुंबई समाचार डॉक्यूमेंट्री 200 not out का विमोचन किस केंद्रीय मंत्री ने किया है? तो मुंबई समाचार डॉक्यूमेंट्री 200 not out का विमोचन जो है यह किया है अमित शाह जी ने। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। केंद्र सरकार ने किसे नया वित्त सचिव नामित किया है? तो नया वित्त सचिव केंद्र सरकार ने तुहिन कांत पांडे जी को नामित किया है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, तुहिन कांत पांडे जी।
नेक्स्ट है, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने उत्तर प्रदेश में कहाँ सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया है? तो उत्तर प्रदेश में यह सैनिक स्कूल गोरखपुर में खोला गया। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र बाल कोष और किस मंत्रालय ने सामाजिक परिवर्तन की प्रणालियों को मजबूत बनाने के लिए आशय पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यह आशय पत्र पर हस्ताक्षर पंचायती राज मंत्रालय और यूनिसेफ ने मिलकर किए हैं। भारतीय स्टेट बैंक फाउंडेशन आशा छात्रवृत्ति कार्यक्रम के तहत कितने मेधावी विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति प्रदान करेगा? तो यह 10,000 छात्रों को छात्रवृत्ति प्रदान करेगा। और आज का आखिरी क्वेश्चन है, केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री किंजराजपू राम मोहन नायडू ने कितने अन्य हवाई अड्डों पर डिजी यात्रा का उद्घाटन किया है? तो यह हवाई अड्डे 9 है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अधिक जानकारी के लिए, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइव क्लास में आप ज़रूर आइए, रोज़ लाइव क्लास होती है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद।